वो एक मिनिट में एक लाख तेंटालीस हजार डॉलर कमाते हैं नाम है जेफ बेजोस फूप्स की लिस्ट में प्रत्वी पर तीसरे नंबर के महा अमीर उनकी कमाई का जरिया है Amazon यानि वो प्लैट्फोर्म जो ना कुछ बनाता है ना कोई फैक्टरी है और ना कोई स्टोर ले मनी मशीन जिसकी एक मिनिट की कमाई ही एक लाख तेतालिस हजार डॉलर से ज्यादा हो उसे आप मनी मशीन नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे जेफ बेजोस की आर्थिक हैसियत इतनी है कि आज वो फूप्स के महा अमीरों की लिस्ट में नमर तीन पर है 27 साल पहले 1994 में 5 जुलाई को बेजोस ने अमेजन की नीव रखी थी एक छोटी सी जगह में मामूली संसाधनों से शुरू कमपनी देखते ही देखते ऑनलाइन शौपिंग की दुनिया में किंग बन गई उस दोर में शायद खुद बेजोस ने भी ये नहीं सोचा होगा कि एक रोज अमेजन कमपनी की बदालत वो पूरी दुनिया पर छा जाएंगे लेकिन फिर बेजोस की जिंदगी भी तो करिशमे का ही दूसरा नाम रही अनहोनी को होनी करने वाले बेजोस का सफर इसी की कहानी है बेजोस की बेजोड कहानी जेफ की नेट वर्थ 151.7 अरह डॉलर 12,44,000 करोन की दौलत के मालिक जेफ अमेजन कमपनी के मालिक है जेफ अमेर्की नागरिक जेफ की ओम्र 69 साल दो साल पहले जेफ ने एमेजन का CEO का पद छोड़ दिया था लेकिन कमपनी के चेयर्मेन बने रहे इस पेस की यात्रा पर जा चुके हैं बेजोस आज जेफ जितनी दौलत के मालिक हैं वो उन्हें प्रत्वी का तीसरा सबसे अमीर शक्स से बनाता है लेकिन जेफ का बच्पन गुरुबत में बीता था जेफ का जन्म न्यू मेक्सको में हुआ था उनकी माँ जेकलिन सिर्फ 16 साल की थी और जूनियर हाई स्कूल में पढ़ती थी प्रैगनेंट होने के चलते जेकलिन को स्कूल से निकाल दिया गया था जेफ के माता पिता अलग हो गए थे जितनी भी बुरी आदतें हो सकती हैं सब के सब जेफ के पिता में थी शरापीना घर के लोगों से मार पीड कोई भी बच्चा ऐसी परवरिश में बिगड सकता था लेकिन जेफ तो अलग ही मिट्टी के बने थे जेफ की कामयाबी में उनक कंप्यूटर साइंस और इलेक्टिकल इंजिनिरिंग में थी जेफ ने करियर के शुरुआत नौकरी से की डिगरी जरूर उनके पास कंप्यूटर साइंस और इंजिनिरिंग की थी लेकिन नौकरी उन्होंने की वाल स्ट्रीट की एक इन्वेस्टमेंट फर्म में जेफ का द ये ही एक समर कैम्प चलाया और 600 डालर कमा लिये ये तो कमाल ही था जाहिर है जेफ में इतनी प्रत्वा थी कि अपने ही स्कूल और क्लास के चात्रों को कुछ नया सिखाने के बहाने उनसे फीस लेकर समर कैम्प चला सकते थे और पैसा कमा सकते थे जेफ के माता पिता भी ये देखकर हैरान थे कि हाइ स्कूल के बच्चे में इतना दिमाग कहां से आया ऐसी ही अकलमंदी जेफ ने अमेजन की शुरूआत करते वक्त दिखाई अमेजन की शुरूआत घर के उसी छोटे से गेराज से हुई जहां हाइ स्कूल में जेफ ने पहला समर कैम्प लगाया था बेटे की प्रतिभा पर मा जैकलीन और जेफ के सौतेले पिता ने हमेशा भरोसा किया Amazon शुरू करने के लिए जेफ के सौतेले पिता माईक जेफ तीन लाख डॉलर उधार देने को तैयार हो गए जेफ ने ओनलाइन बुक स्टोर खोलने की योजना बनाई नाम रखा Amazon जाने कितने दोस्तों, परिचितों, शुबचिंतकों की मदद से Amazon की टेस्टिंग होती रही और आखिरकार वो दिन आही गया Amazon से सवरी तकदीर 5 जुलाई 1994 को Amazon की शुरुआत हुई आनलाइन किताबें बिकती थी Amazon से महीने भर में Amazon का बिजनेस 40 देशों में फैला तीन महीने बाद हर हफ़ते 25,000 डॉलर की किताबें बिकने लगी स्टार्टप की ऐसी कामया भी उस दौर में किसी सपने जैसा था दुनिया के इतियास में किसी स्टार्टप ने इतने कम समय के भीतर अपने खाते में इतनी बड़ी सफलता शायद ही उस दौर में कभी दर्ज की जितनी Amazon ने की आज बेजास इसी Amazon की बदालत दुनिया के महा अमीर है महा अमीर नमबर थ्री